ओम शांति। जब भी हम कभी उदास, परेशान, नाराज या इरिटेट हो जाते हैं, तो अगर हम अपने आप से पूछें या कोई हमें आकर पूछे क्या बात है, क्यों इतना मूड खराब है आज, तो मन एक ही आंसर देता है, बात ही ऐसी थी, उन्होंने ऐसा कर दिया, उसने ऐसा कर दिया, मुश्किल ही इतनी बड़ी आई हुई है, परेशान तो होना ही था, गुस्सा तो आना ही था, it was natural, it was normal. कभी हम बहुत खुश होते हैं, बहुत शांत महसूस करते हैं, तो भी अगर कोई पूछे क्या बात है आज बड़े खुश हो, तब भी हमारे पास एक कारण होता है, बात ही ऐसी थी, खुश तो होना ही है। ये एक बहुत डीप बिलीफ सिस्टम है और ये बिलीफ सिस्टम बार-बार हमारे अंदर कौन सी आदत को पक्का कर रहा है, वो आदत, वो संस्कार एक गुलामी का संस्कार है। हाँ, गुलामी शब्द अच्छा नहीं लगता ना, लेकिन इसको गहराई से चेक करते हैं, ये कौन सी गुलामी है, ये कौन सी डिपेंडेंसी है, ये कौन सी ऐसी आदत है जो मुझे फ्रीडम एक्सपीरियंस नहीं करने देती, जो मुझे अपनी चॉइस की जीवन जीने नहीं देती। वैसे तो कोई हमें रोके टोके बोले ये नहीं करो ये करो, बार-बार कहता रहे, तो हम उनको क्या कहते हैं, आपको जो राय देनी है आप दीजिए, लेकिन चॉइस मेरी है, मुझे चूज करने दीजिए कि मुझे क्या करना है। Let me have the freedom to decide. दूसरों को तो हम कह देते हैं, लेकिन आज ये अपने आप से कहने की ज़रूरत है, क्योंकि कुछ ऐसी डिपेंडेंसीज हैं, ऐसी गुलामी है जो सेल्फ क्रिएटेड है, हमने इसको खुद क्रिएट किया है और इससे फ्रीडम भी हम खुद ही खुद को देंगे। ये लड़ाई बाहर की नहीं है, ये लड़ाई भी नहीं कहेंगे, ये सिर्फ एक छोटा सा अटेंशन है, एक अंडरस्टैंडिंग है, जिससे हम कंप्लीट फ्रीडम, इंडिपेंडेंस, स्वराज्य को प्राप्त करेंगे। हमारा बिलीफ सिस्टम क्या बन गया है आजकल कि जो हम महसूस करते हैं, जो हम सोचते हैं, जो हम बोलते हैं, जो हम बिहेव करते हैं, वो किसी न किसी सिचुएशन की वजह से होता है, किसी न किसी व्यक्ति, व्यक्ति के व्यवहार की वजह से होता है। इसको कहा जाएगा इमोशनल डिपेंडेंस।
अंडरलाइन कर दीजिए इस शब्द को, क्योंकि आज हम इस शब्द से मुक्ति पाने वाले हैं। तो एक है इमोशनल डिपेंडेंस, दूसरा है इमोशनल इंडिपेंडेंस। इंडिपेंडेंस कब होती है? जब हम खुद चूज करते हैं। और डिपेंडेंस कब होती है? जब दूसरों की वजह से वो डिसीजन लिया जाता है।